सूची से एक बढ़ी आसा नाश्ता बच्चों की भागदोर में सुभा आपको बहुत जल्दी हो रही हो लंच में कुछ बढ़ी आसा बनाना हो आपको यह सबसे बैस्ट ऑप्शन है एकदम कुछ रेसिपी बनके तयार हो जाती है खाने में बहुत टेस्टी लगती है आप श एक खटा करना है उसके लिए हमें चाहिए एक कप सूजी तीन छोड़े चमच तेल दो हरी मिर्चे बारी कटी हुई अगर आपके बच्चे हरी मिर्च पसंद नहीं करते हैं तो आप इसे स्किप कर सकते हैं धाई कप पानी आदा छोटा चमच नमक एक छोड़े चमच राई या मस्टर्ड सीट्स एक चोथाई चोटा चमच जीरा साथ से आठ कड़ी पत्ता लीव्स दो साबुत लाल मिर्चे एक चोथाई चोटा चमच हल्दी पाउडर एक चोथाई चोटा चमच लाल मिर्च पाउडर तो सबसे पहले हमें एक कड़ाई ले लेंगे और मैं ग्यास करना है अलियों की असटीत कोसी primarily cat भी रहा है ओर फ्रकल टेंगी जरसों सब खएलेगी हों सब्साइबichenيا में तो, ≤ ≥ ≥ ≥ ⋹ ≹ ≫ ≫ ≫ ≫ ≦ ≹ ≫ ≫ ≫ ≹ ≫ ≫ ≫ ≫ ≦ ≫ ≫≫ ≫ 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 और हरी मिर्च डालने के बाद हम इसके अंदर डालेंगे और हरी मिर्च को हम थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे फ्लेम मैंने कर रखी है लोसे मीडियम तक ताकि हरी मिर्च जलना जाए तेज तेल जो है वो बहुत अधा गरम ना हो और यहां पर आप इस स्टेज पर एक साथमय जैसे थोड़ी सी फ्राइ हो जाएक हम इसके अंदर डालेंगे पांई और पानी डालने के बाद हम इसके अंदर डाल देंगे मुण जैसा ही डिका लिए इसके अंदर कःतो लाल मिर्च लाम बैखाया जाने आएед बनाया है के हम इसके अंदर रोस की हुई सूजी को एड़ करेंगे तो एक साथ सारी सूजी ना डाले थोड़ी थोड़ी सूजी डाले और लगातार आप इसे चलाते रहें वह इसलिए ताकि इसके अंदर लंस ना रहें तो सूजी के अगर लंस नहीं रहेंगे तो आपके जो बॉल्स ह फ्लेम पर लगातार चलाते रहेंगे वेसिकली हमें क्या करना है कि सारा पानी जो है वो सूजी एब्जॉर्ब कर ले तब तक हमें इसे पकाना है तो हम थोड़ा देर चलाने के बाद मैं इसको एक से लेके दो मिनट तक मीडियम फ्लेम पर करके इसको ढग दूगी ताकि सारा पानी जो है वो सूजी एब्जॉर्ब कर ले जैसे हम सूजी का हलुआ बनाते हैं बस वैसा ही प्रोसेस है तो आप देख रहे होंगे कि अब इसके अंदर पानी बहुत थोड़ा सा बचा है तो अभी हमें इसे लगातार चलाते रहना है यहां मैंने फ्लेम कर रखी है मेडि अब अब थंडा होने देना है तब हमारी सूजी बॉल्स बनेंगी तब तक हम एक तयारी कर लेते हैं यहां मैंने कडाई ली है और उसके अंदर मैंने पानी डाल दिया है दो कप पानी डाला है और उसके उपर मैं इस तरह कर से चलनी रख लूगी वह इसलिए क्योंकि आभ पानी से ऊपर होने चाहिए ध्यान यह रखना है आपको तो इसको हम गरम होने रख देंगे और यहां आप देखेंगे कि आपका जो सूजी है वह भी ठंडी हो चुकी है तो बस आपको करना क्या है इसकी बॉल्स बनाना शुरू कर देंगे हम पहले अपने हातों को थोड़ परिके से हम थोड़ा थोड़ा पोर्शन लेते रहेंगे और इसकी हम सूजी बॉल्स बना लेंगे तो सूजी की बॉल्स की शेप जो है वह आपको गोल रखनी है साथ में आप इसका साइज जो है वह थोड़ा बड़ा और थोड़ा छोटा अपने तेस्ट के इसको रख सकते हैं लेकिन मैं आपको प्रेफर करूंगी कि आप थोड़ी छोटी छोटी सूजी बॉल्स बनाईए एक तो बच्चे उसे बड़े मजे से खाएंगे जब वह थोड़ी अट्रेक्टिव सी लगेंगी और साथ में वह आसानी से आप उठा के खा भी सकते हैं त इसके बाद हमें करना क्या है वह जो सूजी बॉल्स है उन बॉल्स को इसके ऊपर रख देना है और उसके बाद आपको फुल फ्लेम पर सिर्फ घड़ी देखके एक से दो मिन तक इसको स्टीम करना है वह इसलिए कि अगर हम इससे जादा स्टीम करते हैं तो यह जो बॉल्स घड़ी में देखके फुल फ्लेम पर इसको स्टीम किया था उससे क्या हुआ इसकी शेप भी खराब नहीं हुई साथ में यह और भी ज्यादा सॉफ्ट हो गई जब आप खुद देखेंगे कि जब आप यह सूजी बॉल्स मनाएंगे तो हल्किसी आपको हाड लगेंगी ले आपको घड़ी देखके दो मिनिट तक फुल फ्लेम पर इसको स्टीम करना है और दो मिनिट बाद आप जब देखेंगे तो एक दम से फलफी सूजी की बॉल्स आपको मिलेंगी तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही हो मेरी रेसिपी अची लग लग रही हो तो प् तो आप देख रहे होगे कि सूजी बॉल्स में सबसे अच्छा प्लस पॉइंट है कि यह हेल्दी है क्योंकि इसमें बहुत कम तेल कर इसमाल किया गया है आप चाहे तो इससे भी कम तेल में इसे बना सकते हैं तो हूई नहूँ है यह है और टेस्टी तो यह है ही तो यहां पर हमारा तेल हो चुका है गरम और गरम होने के बाद जैसे यह थोड़ा सा गरम हो जाएगा फ्लेम मैंने कर रहे हैं मीडियम पर कभी भी हाई फ्लेम पर तेल को गरम ना करें क्योंकि कुछ भी आप उसके अंदर डालेंगे इंक्रीटिंट वो जल सकता है इसलिए थोड़ा स आप इसको मीडियम फ्लेम पर रखें और थोड़ा सा गरम होगा हम इसके अंदर डाल देंगे राई जैसे ही चटकनी स्टार्ट होगी हम इसके अंदर डाल देंगे जीरा तो यह जीरा जो है यह भी ऑप्शनल है बही कई लोगों को हो सकता है पसंद नाए तो आप इसे खा जीरा जैसे ही क्रैक होना शुरू होगा हम इसके अंदर डाल देंगे बाकी की चीज़े तो बाकी की चीजों में मैं इस्तमाल कर रही हूं यह फ्रेश करी लीव्स है करी पत्ता है तो अगर आपको मिल जाए तो बहुत बढ़िया है क्योंकि इसकी खुश्बू फ्रेश की बजाए ड्राइक है अगर ड्राइक है तो कोई बात नहीं आपको डाल सकते हैं तो यह फ्रेश इस्तमाल करी है तो यह करी पत्ता मैंने साथ से आठ डाल दी है उसके बाद हम इसके अंदर डाल देंगे यह साबुत लाल मिर्चे इसका तीखा पन हमारे सूजी बॉल्स को द डाल सकते हैं इसके अंदर इसी स्टेज पर उसको थोड़ा सा भून ले बट मैंने इसके नहीं डाला है जैसे कि मैंने आपको बताया बहुत बेसिक रेसिपी है सिंपल और फटा बनने वाली रेसिपी है तो यहां मैं डाल रही हूं रेड चिली पाउडर लाल मिर्च का पा तो अब कुछ अलग सा प्लेवर चाहिए ते इस तक रहां मैं ग motiv जाहीं कि पर रही थोड़ को बहुत कुछ अलग अलग दे सकते हैं तो यह जैसे कि मैं आपको बतारे हूं यह का अभी बेसिक है आ ताह मैं अपको टिप भी देरियों कि आप इसके अंदर यह भी चीज़ क कर सकते हैं आप इसके अंदर थोड़े से काजू को रोस्ट करके भी डाल सकते हैं अगर आपको अच्छा लगता है तो बाकी हमारी सूजी बॉल्स के अंदर चली गई है मीडियम फ्लेम है और अब हम इसको अच्छे से टॉस कर लेंगे लेकिन आपको यहां पे बहुत हलके हा मैं चाहती तो इस दोनों कड़ाई के जो हैंडल से उनको कपड़े से पकड़ के टॉस भी कर सकती थी अगर आप थोड़ी से एक्सपीरियंस है खाना बनाने में तो आप यह काम कर सकते हैं लेकिन जो बेकिनर्स है वो इसी तना से जैसे मैं कर रही हूं इस तरह किसाब और सारा मसाला इन सूजी बॉल्स पर चिपक जाए तब तक आप इसको मिक्स कर यह सिर्फ मीडियम फ्लेम पर लो से मीडियम फ्लेम पर यह काम करना है देखे फ्राय हो चुके हैं फटा फट से बन चुके हैं तयार हो गया मैं रेसिपी आप इसे टमैटो की चटनी के साथ ट्राय कीजिए बहुत जबरदस लगते हैं लाख चटनी जो आती है ना बस उसके साथ आप ट्राय करना बहुत अच्छे लगते हैं अगर आप खा रहे है तो बच्चों गो दे रहे हैं तो सॉस के साथ भी दे सकते हैं या फिर हरी चटनी थोड़ी कम तीखी वाली के साथ भी दे सकते हैं, तो नाश्ते में बनाईए, इवनिंग स्नेक्स में बनाईए, या फिर ऐसे ही कभी भी बनाईए, बहुत टेस्टी लगते हैं, I hope आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी.